हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक रेक्टेंगल की शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग एंड एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी अच्छी लंबाई में है। फिंगर्स का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनालिटिक पावर काफ़ी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति का एनर्जी एंड स्टेमिना भी काफ़ी स्ट्रांग रहता है जिनकी फिंगर्स थिक भी नजर आए। यहाँ से आप देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना इनके भीतर रहने वाला है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो शनि फिंगर है काफ़ी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का रहेगा। ऐसे व्यक्ति हार्डवर्किंग होने के साथ साथ काफ़ी डिसिप्लिन्ड भी होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम देखें इनकी सूर्य फिंगर को तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो सूर्य फिंगर है यह फिंगर भी अच्छी लंबाई में है। अगर हम कंपेयर करते हैं तो इनकी इंडेक्स फिंगर के लगभग इक्वल पहुंचती हुई इनकी सूर्य फिंगर जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफ़ी अच्छी क्रिएटिविटी को और साथ ही साथ काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज को भी। जिन लोगों की सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में होती है ऐसे नेटिव का सोशल सर्कल भी काफ़ी अच्छा रहता है और इस फिंगर का ज़्यादा लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव थोड़ा रिस्क टेकर रहेगा जीवन में। रिस्क लेने से ऐसे व्यक्ति बिल्कुल भी नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे नेटिव रिस्क ले बैठते हैं और अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं। ऐसी चीज़ों में भी इनकी रुचि रह सकती है। अगर हम इनकी इंडेक्स फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे काफ़ी स्ट्रेट और काफ़ी अच्छी लंबाई में इस फिंगर का होना, हल्का सा झुकाव अंदर की तरफ होता हुआ इस फिंगर का, तो मन में थोड़ी वैराग्य की भावना व्यक्ति को देता है, लेकिन साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज भी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी इंडेक्स फिंगर अच्छी लंबाई में हो, अच्छी थिकनेस में यहाँ से नजर आए, तो ऐसे व्यक्ति काफी एनर्जेटिक भी रहते हैं।
मरकरी फिंगर को देखा जाए तो यहाँ पर आप देखेंगे मरकरी फिंगर आपको सूर्य फिंगर के टॉप फैलन से काफी नीचे रहती नजर आएगी। इस फिंगर का इस, इस तरह से नीचे रहना लो सेट होने की वजह से है, क्योंकि आप देखेंगे अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन रही है जिसमें यह जो मरकरी फिंगर है काफी नीचे से शुरू होती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह की लो सेट मरकरी फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव शाई नेचर का होगा, थोड़ा सा शर्मीला स्वभाव रहेगा। भले ही यहाँ पर कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं रहेगी, लेकिन शाई टाइप की नेचर रहने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। और साथ ही साथ इनकी मरकरी फिंगर के ऊपर आपको यहाँ पर एक तिल बनता हुआ नजर आएगा। ऐसा तिल होने से नेटिव कई बार जल्दबाजी में डिसीजन ले बैठता है और जल्दबाजी में लिए गए डिसीजन की वजह से लॉस का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ता है। इस फिंगर के ऊपर तिल होने से बिजनेस एक्यूमेन भी नेटिव का कमजोर रहता है और कई बार ऐसा व्यक्ति बिजनेस में भी धन का लॉस कर बैठता है। आप देख सकते हैं इनकी सूर्य और मरकरी फिंगर के बीच में काफी अच्छा गैप आपको इस एरिया में नजर आएगा। इन दोनों फिंगर के बीच में इस तरह का गैप होना इंडिकेट करता है कि नेटिव जिद्दी स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, रिबिलियन टाइप की नेचर रहती है और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इन दोनों फिंगर्स के बीच में बनने वाला गैप व्यक्ति को देता है। कुछ ऐसा ही गैप आपको यहाँ पर भी नजर आएगा जिसमें से रोशनी आपको आर पार जाती हुई नजर आएगी। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव को खर्चीले स्वभाव का भी बनाता है। बात करते हैं इनकी सभी माउंट्स की और उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो बृहस्पति माउंट का एरिया है काफी उभरा हुआ है। गुरु पर्वत अगर उभरा हुआ हो तो ऐसे नेटिव बहुत ही नॉलेजेबल होते हैं। यहाँ पर आपको हल्की रेखाओं से क्रॉस का चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। इस तरह का चिन्ह होना नेटिव को ज्ञानवान बनाता है। ऐसे व्यक्ति 40 वर्ष के आसपास की उम्र में पहुंचकर समाज में काफी अच्छा मान सम्मान पाते हैं। अपनी नॉलेज की वजह से, अपनी विजडम की वजह से इन्हें समाज में काफी सम्मान मिलता है। और इस तरह का उभरा हुआ बृहस्पति माउंट व्यक्ति को शिक्षा के क्षेत्र में या लॉ के क्षेत्र में काफी अच्छी सफलता दिलवाने में भी मदद करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक इस तरह से आंख जैसी आकृति बनती हुई नजर आएगी जिसको हम बुद्धाज आई का चिन्ह कहते हैं। और जिन लोगों के अंगूठे के ऊपर ऐसा बुद्धाज आई का चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बहुत अच्छे से हो जाता है। अगर हम देखें इनके शनि पर्वत को तो आप देख सकते हैं यह एरिया आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। शनि माउंट के ऊपर आपको ट्रायंगल का चिन्ह बनता हुआ भी यहाँ पर नजर आएगा। कुछ इस तरह से एक त्रिकोण का चिन्ह यहाँ पर बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव की रुचि ऑकल्ट चीजों में काफी अधिक रहेगी। ऑकल्ट जैसे एस्ट्रोलॉजी है, पामिस्ट्री है, वास्तु है, रेकी, ऐसी चीजों में व्यक्ति की काफी अधिक रुचि रह सकती है जिनका शनि पर्वत इस तरह से नजर आए और ऊपर त्रिकोण का चिन्ह बन रहा हो। भले ही अमाउंट दब रहा है जिस वजह से काफी हार्डवर्क इनकी जीवन में रहेगा, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह की अपवर्ड जाने वाली रेखाएं मौजूद हैं, थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ, इस तरह की फॉर्मेशन के साथ ऊपर बढ़ती हुई, जिस वजह से जीवन में उतार चढ़ाव तो काफी रहेंगे, लेकिन काफी अच्छी इनकम रहने की संभावनाएं भी इस तरह की रेखाएं देती हैं। खास तौर पर जब यह रेखा माइंड लाइन के पास से स्ट्रांग हो रही हो तो यह 36 के आसपास की एज के बाद काफी अच्छी तरक्की दिलवाने में हेल्प करती है। अगर हम देखें इनके सूर्य पर्वत को तो आप यहां पर देखेंगे यह माउंट फ्लैट नजर आ रहा है, सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से एक अच्छा सोशल सर्कल रहेगा। बहुत अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं, लेकिन यश मिलने में थोड़ी सी कमी रहती है क्योंकि यह माउंट इनका काफी हद तक फ्लैट नजर आ रहा है। एक ट्रायंगल का चिन्ह यहाँ पर बनना, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे बहुत ही बारीक रेखाओं से एक ट्रायंगल का चिन्ह इनके सूर्य पर्वत के ऊपर भी बन रहा है। इस तरह का ट्रायंगल अगर सूर्य पर्वत पर बने तो ऐसा व्यक्ति अपनी किसी क्रिएटिविटी की वजह से मिडिल एज के बाद समाज में अच्छी पहचान बना पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम देखें इनके मरकरी यानी इस एरिया को तो थोड़ा सा लो सेट माउंट जरूर है, लेकिन यह एरिया आपको उभरा हुआ नजर आएगा, जिस वजह से नेटिव का नेटिव के जो कैलकुलेशन है काफी हद तक बेहतर हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर तिल होने की वजह से कई बार बड़े लॉसेस होने की संभावनाएं भी बढ़ती हैं। ओवरऑल मरकरी माउंट की तरफ से यहाँ पर हमें कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी सभी मेजर लाइंस को। तो आप देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से यहाँ पर आकर ओवरलैप होकर आगे बढ़ रही है और यहाँ पर एक विष्णु सिंबल बनाती हुई नजर आ रही है। हार्ट लाइन में ओवरलैप होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को मिडिल एज के बाद में कुछ हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हार्ट से संबंधित हो सकती हैं, ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम होने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर विष्णु सिंबल का बनना नेटिव को लकी भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति अगर ईमानदारी से जीवन में काम करें तो बहुत अच्छी ऊंचाई तक पहुंचते हैं, बहुत ही आदर्शवादी टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे नेटिव की रहती है। और आप देखेंगे यहाँ पर हार्ट लाइन पर एक आइलैंड का चिन्ह बनता हुआ भी आपको नजर आएगा। इस तरह का आइलैंड का चिन्ह नेटिव को सिक्सटीज की एज में चलकर कुछ ना कुछ दिक्कतें देता है, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज, खासतौर पर हार्ट से संबंधित दिक्कतें साठ वर्ष की एज के बाद नेटिव को फेस करनी पड़ सकती हैं। माइंड लाइन की अगर बात की जाए तो आप यहां पर देख सकते हैं कि लंबी मस्तिष्क रेखा आपको नजर आएगी।
जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा के बीच में काफी अच्छा गैप भी आपको नजर आएगा। इस तरह का गैप जिनकी हथेली पर बनता है, ऐसे व्यक्ति छोटी एज से ही अपने डिसीजंस खुद से लेना शुरू कर देते हैं और इस तरह का गैप होने से जिद्दी स्वभाव रहता है। ऐसे व्यक्ति मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। लंबी माइंड लाइन का होना शार्प माइंड को तो इंडिकेट करता ही है, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति को थोड़ा तनाव और एंजाइटी की दिक्कत भी हो सकती है जिनकी मस्तिष्क रेखा ज्यादा लंबाई में हो, क्योंकि ऐसे व्यक्ति पुरानी बातों को भूल नहीं पाते, जिस वजह से कई बार थोड़ी एंजाइटी का सामना ऐसे नेटिव को जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम देखें इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, आप देखेंगे लाइफ लाइन काफी अच्छी लंबाई में है। लाइफ लाइन से एक ब्रांच बाहर की तरफ निकलकर एक फिश जैसी आकृति बनाती हुई भी नजर आ रही है। यह आप देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन है और लगभग इस एरिया तक यह पहुंचती हुई जो 80 के आसपास की एज को इंडिकेट करती है। यहां से एक ब्रांच का बाहर की तरफ निकलना इंडिकेट करता है कि ऐसा नेटिव घर से दूर किसी दूसरी स्टेट में जाकर या दूसरे कंट्री में जाकर बस सकता है। लंबे समय के लिए स्टे किसी दूसरे जगह जाकर करने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। यहाँ पर आपको इस तरह की रेखाओं से एक फिश की आकृति बनती हुई भी नजर आएगी। इस तरह के चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के हाथ में बनते हैं तो यह इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं। इस तरह का चिन्ह केतु पर्वत पर होने की वजह से नेटिव को इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएं, कई बार इन लॉस की तरफ से भी पैसा मिलने की संभावनाएं या प्रॉपर्टी मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अगर हम देखें इनके शुक्र पर्वत को तो वीनस का जो एरिया है यहाँ पर थोड़ा सा कमजोर पड़ता हुआ, यह जो एरिया है वीनस का एरिया कहलाता है। इस माउंट के ऊपर आपको बहुत सारी ऐसी बारीक रेखाएं नजर आएंगी जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को रिलेशनशिप्स में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी रेखाएं होने से मैरिज में डिले होने की संभावनाएं भी थोड़ी सी बढ़ जाती हैं। और अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे जो मून का एरिया हल्का सा कमजोर होता हुआ, यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की रेखाएं जो इस तरह के रुख में जो हॉरिजॉन्टल टाइप की रेखाएं नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को एंजाइटी की प्रॉब्लम हो सकती है और यह रेखाएं व्यक्ति को शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल करवाती हैं। काफ़ी अधिक यात्राएं शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग व्यक्ति को अपने जीवन में करना पड़ता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं अपवर्ड जाने वाली काफ़ी सारी रेखाएं लंबी दूरी की यात्राओं को इंडिकेट करती हैं। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी ट्रैवल करता है, काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल भी ऐसे व्यक्ति के भाग्य में रहता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।